जैसे कि आपकी वीडियो अगर 200 MB की हो जाती है, 400 MB की हो जाती है तो आप सोचते हैं कि आर उसको 50 MB तक कैसे लेकर आए, अगर आप किसी भी ओडिशन में अपनी वीडियो देते हैं तो हर ओडिशन आपसे 50 MB की ही वीडियो मानता है, यानि कि size 50 MB होना चाहिए तो आप नहीं कर पाते हो और कभी कबार तो ऐसा होता है कि आप बहुत सही करते हो और वो वीडियो 50 ना होकर 55 हो जाती है वो सबसे सही मैथड होता है तो ऐसी application काफी सही रहती है जो आपके जो वीडियो की quality है आपकी audio की quality है उसको भी खराब ना करें और जितनी MB आप कम करना चाहते हैं उतनी MB आप कम भी कर सको इस वीडियो के अंदर एक ऐसी application के बारे मैं बताऊंगा जो की काफी सही है फिरी to use है कोई भी watermark नहीं आएगा वीडियो compress करने के बाद और दूसरा सबसे बड़ी बाद आप अपने हिसाब से एक-एक MB कम कर सकते हैं विद इन 2 या 3 मिनट्स के अंदर ये वीडियो convert कर दे करता है मैं आपको दिखाऊंगा मैंने 900 MB की जो वीडियो है उसको मैं 40 MB तक ले जाऊंगा आप खुद देखना कैसे मैं करता हूं और बहुत informative वीडियो है पुरी वीडियो जहां से देखना गैस चलिए शुरू करते हैं अब आप देख सकते हैं मैं अपने फॉन की स्क्रीन पर हूँ अब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आपको वह एप्लिकेशन को डाउनलोड करना है सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना है और मैं वीडियो के नीचे लिंक नहीं दूंगा नहीं तो लोग बोलेंगे परमोशन वीडियो है इसलिए आपको प्ले स्टोर पे अपको लिखना है वीडियो कंप्रैसर आप देख सकते हैं वीडियो कंप्रैसर लिखने का भहुत सारी अप्लिकेशन जा जाएंगे लेकिन आपको यह आप देख लीजिए ये वाली आपको इंस्टॉल करनी है क्योंकि यह मैंने भाली यूज करके देखिए पूरा चैक किय है मुझे personally काफी अच्छे लगी तो यह वाली application आप use कर सकते हैं आप देख सकते हैं इसका logo मैं इसको download कर लेता हूं आप sorry मैंने download कर रखा था मैंने इसको open किया है और यह कुछ इस तरह से दिखती है मैं आपको दिखा देता हूं यह रही यह आप देख सकते हैं यह है वह application इसको simply आपको open करना एक चीज का ध्यान रखना है जब आप यह application download कर लेते हैं तो net को बंद कर देना है net को बंद करने से यह फायदा होगा कि adds होती है वह नहीं दिखाई देंगी तो यह चीज आपको करने नहीं तो add आती है इस application में और चलिए open करते हैं तो आप देख सकते हैं यह open हो जुकी है इसको मैं काट देता हूँ सबसे पहले मैं आपको यह दिखाऊंगा कि कौन सी वीडियो को मैं compress करूंगा compress यानि के छोटा करूंगा वीडियो मैंने 900 MB की लिए है जी है दोस्तों 900 MB की वीडियो को मैं 50 MB में आपको करके दिखाऊंगा आप देखिए और यह मेरी खुद की ही वीडियो है यह मैं वीडियो पर जाता हूँ यह आप देख सकते हैं वीडियो का साइज 860 MB सोरी 900 नहीं है 800 नीचे वाले देख लेते हैं उपर वाले को हम डिलीट कर देते हैं ओके मैं इसको डिलीट करता हूँ यह मैंने डिलीट किया है हो गया आप देख सकते हैं यह है 931 MB की वीडियो इसको मैं प्ले करता हूँ कल याने की 31 जुलाई को है दिल्ली में ओविशन इंडियन आडल के यह मैं अच्छे से जानता हूँ और यह लोग आप भी जानते हैं कि कल हो सारे तो आपने देख लिए 931 MB के अब इसको 50 MB का करेंगे चलिए आपको जाना है उसी अप्लिकेशन पर जो भी डाउनलोड की है कह मां गई वो एप्लिकेशन हाँ इधर मिलेगी ओके हाँ यह रहा मैं इस पर सिंपली क्लिक करता हूँ क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आजाएगा सिंपली आप देख सकते हैं सबसे उपर मेरी वीडियो दिख रही है 991 MB मैं इसको ओपन करता हूँ तो यह आप देख सक पर है option तो मैं इधर वीडियो कंप्रेसर पे क्लिक करता हूँ जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं बहुत सारे options आ जाते हैं इधर आप देखे कितने % आपको कम करना है अगर 95% करेंगे तो हो जाएगी 841 MB की 93 करेंगे तो 819 की हो जाएगी यह आप देख सकते 755 की हो जाएगी फिर हो जाएगी 675 की 599 बहुत सारे options आपको मिल जाएगे कितने MB की आपको करनी है अब यह आपको पता यार यह 900 MB की वीडियो है और 900 MB से आप कितना कंप्रेस कर सकते हैं आप देखे सबसे last में आपको दिखाएगा यह 46 MB की आप देख सकते है यानि कि यह तो अराम से आपकी अच्छी क्वालिटी में हो जाएगी कंप्रेस करने का simply क्या करना है मुझे simply क्लिक करना है आपकी वीडियो कनवर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी आप देख सकते हैं बिना किसी दिक्कत के आपकी सीधा स्टार्ट हो जाएगी आप दूसरी application का भी वाटर मार्क नहीं आता जब ये वीडियो निकाल देता है याने बना देता है कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती तो अगर आप दूसरा application यूज करना चाहते तो कर सकते हैं लेकिन मुझे ये भाई परसनली बहुत अच्छा लगा आप देख सकते हैं ये हो रहा है इसमें टा कि ये कल याने की 31 जुलाई को है दिली में ओडिशन इंडियन एडल के और ये मैं अच्छे से जानता हूं और ये लोग आप भी जार देना है चाहें तो इसको मैं हटा देता हूं इस तरह से मैंने इसको हटा दिया है अब आपको जाना है फाइल मैनेजर पे फाइल मैनेजर भी ऐसा ही दिखता है ये रहा फाइल मैनेजर पे और ये आप देख सकते हैं ये अभी जो मैंने वीडियो आप नीचे वाली देखिए 931 MB के अब उपर वाली देखिए 45 MB की हो गई है वही वीडियो है मैं प्ले करके आपको दिखा देता हूं कल याने की 31 जुलाई को है दिल्ली में और ये मैं अच्छे से जानता हूं और ये लोग आप भी जानते हैं के कल हो सारे लोग जाएंगे आपकी वीडियो की क्वालिटी कमने हूँ क्योंकि आपकी वीडियो 200-400 MB तक ही रहने वाली तो काफी अच्छी क्वालिटी में आप बना सकते हैं अभी एक चीज और दिखाता हूँ मैं इस एप्लिकेशन की मुझे क्यों और अच्छा लगा वो भी आपको दिखा देता हूँ क्योंकि ऐसा भी होता है कि थोड़ा और अच्छे से आप अगर करना चाहें तो वो भी ओप्शन है इधर आप देखिए जो वीडियो है वो ये क्लिक करना है ये हो सभी है आप देख सकते हैं हाई क्वालिटी की हैं ये सारी और इधर आपको एमबी मिल जाएगा वाई कितनी कम करनी है फिर लो क्वालिटी पे आ जाता है ओप्शन ये लो क्वालिटी पे गाईज और कम कर सकते हैं आप 27 अमबी तक कर सकते हैं लेकिन ल आई quality पर रखना, यह देख सकते हैं उपर लिखा हुआ है, high quality, low quality, एक option है जो मैं आप बताने जा रहे हूँ, वह है custom का, custom में आप जैसे आप देख सकते हैं, 930 MB, 930 MB, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम आप देख सकते हैं, मैं इसको घटा रहा हूँ, तो एक कम हो रहा है आप देख सकते हैं, एक-एक MB आप कम कर सकते हैं, जो कि मुझे काफी सही फीचर लगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ यह होता है, कि भाई 50 MB की वीडियो डाल लिया, उनकी 55, 60, या फिर 80 की हो जाती है, तो या तो वो बहुत ज़्यादा कम कर सकते हैं, या फिर वो थो आपको बता दिये, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे यूज करना है, एक चीज और यादत ना, इंटरनेट बंद करके करना, नहीं तो भाई इस पर एड आएंगे, तो आपको परिसान करेंगे, तो इंटरनेट बंद करके ये काम आप कर सकते हैं, गाईज, कैसी लगे वीडिय के साथ, तब तक के लिए टेक केर एंट गुडबाई,